लेकिन सात्यों मैं जानता हूँ, सिख्षक की भरती का जो गोटाला हुआ, उसमें जो पीडित है, उनकी जिन्दगी कितनी बदहाल हुई है। और मैं मेरे अद्दग जी यहां बैठे हैं बंगाल के, मैं उनको एक सुजाव देता हूँ, कि यह जो सिख्षक भरती कोटाला हुआ है, लेकिन उसमें बहुत निर्दोस लोग भी हैं, जो सचमुच में शिख्षक की नोकरी के हगदार है, यह बाकियों के पात के काराण, यह निर्दोस लोग भी मुसिबल में गिर गए हैं, मैंने पस्चिम मंगाल के हमारे बीजेपी के अद्गजी से कहा है, कि हम पार्टी के तोर पर, यह जो सिख्षक भरती में जिनकी नोकरी गई हैं, उसमें नेक इमानदार लोग है, हम उनकी मदद कैसे कर सकते हैं, मैंने मंग बीजेपी से कहा है, कि प्रदेस्तर पर एक लीगल सेल और एक सोशल मीडिया प्रेटफरम बनाया जाए, इससे उन लाभारतियों के मदद होगी, जो डॉक्कुमेंट्स सही होने के बाद भी इस घोटा लेके शिकार हुए हैं, बीजेपी ऐसे अभ्यारतियों को कानूनी सह नायता भी देगी और उन्हें न्याय दिनाले के लिए पूरी ताकत से काम करेगी, हम इमानदार के साथ खड़े रहेंगे, और मेरा मंगाल उने भले चुनाव चलता है, लेकिन ये काम करेगा, और जिन सिख्ष इमानदार सिख्या, जिनोंने प्रस्त किया हैं, वो सजा लेकिन बहुत इमानदार लोग है, जिनके पास सच्ची डिगरी है, इस दिलों वो भी फस गए हैं, जो सच्चे लोग हैं, उनको न्याय के लिए हमारा पस्चिम्मंगाल काम करेगा, ये मोदी की गारंटी है टीमसी के तोले बाजों की मन माहिनी नहीं चलने दी जाएगी, टीमसीर तोला बाजी चोलते देवोना, एटाम मोदीर गारंटी